Dolphin police में कैसे आ सकते हैं जी? dolphin police में भर्ती होने के लिए हमें क्या करना चाहिए? dolphin police में भर्ती होने के लिए कितनी तालीम होनी चाहिए? dolphin police में भर्ती होकर क्या हम घर आ सकते हैं? क्या हमें वो जो बाइक है चलाने के लिए वो मिल जाती है हमेशा? क्या हम उस बाइक को ट्वेंटी फोर आवर इस्तेमाल कर सकते हैं? क्या हम उसको घर ले जा सकते हैं? बाइक बड़ी खूबसूरत है जी, यूनिफॉर्म बड़ी अच्छी है, तो क्या हमें job करनी है हमेशा के लिए मिल जाती है? क्या हमारे नाम पर आ जाती है, इशू हो जाती है, हम उसको कहीं भी ले जा सकते हैं? हम आगे अपनी तालीम मज़ीद जारी रख सकते हैं? dolphin police में आके क्या हम पीसीएस या सीएसएस कर सकते हैं? क्या हमें घर मिल जाता है? dolphin police में तनख्वाह कितनी मिलती है? dolphin police की ट्रेनिंग कितनी होती है? क्या dolphin police की प्रमोशन होती है? dolphin police डिस्ट्रिक्ट police में आ सकती है, थानों में आ सकती है? क्या हम प्रमोट हो सकते हैं? इस तरह के आपके बहुत से सवाल जी, इन्हीं सवालों के ऊपर आज की मेरी वीडियो। मैं हूं रज़ा बुखारी और आप देख रहे हैं bukhari speaks YouTube channel. तो व्यूअर्स, इस चैनल पे मैं आपके लिए मुख्तलिफ service oriented, career oriented videos बनाता हूं, जिसमें मैं आपको बताता हूं कि आप इन जॉब्स को हासिल करने के लिए किन किन मराहिल से गुजरोगे और उन मराहिल से किस तरह आप कामयाबी से गुजर सकते हो। इसके लिए मैं ऑनलाइन अकेडमी चलाता हूं और आपको मैं मुख्तलिफ क्लासेस में तैयारी करवाता हूं। मुख्तलिफ जॉब्स के लिए पूरे पाकिस्तान से बच्चे मुझसे तैयारी कर रहे होते हैं, अटैच होते हैं, मिलिट्री की तैयारी कर रहे होते हैं, आईएसएसबी की तैयारी कर रहे होते हैं, पीएमएस, सीएसएस और पीसीएस की तैयारी कर रहे होते हैं। तो इसलिए बहुत से बच्चे मुख्तलिफ अपनी जॉब्स की तैयारी के लिए मुझसे राब्ता रखते हैं, आप भी मुझसे राब्ता कर सकते हो। Thank you very much. आते हैं जी मौजू की भर्ती होने के लिए आपको सेम क्राइटेरिया है, उसी तरह से आपकी एफ एफ एस सी तालीम होनी चाहिए और उसके इक्वलेंट, उसके साथ आपकी जो आपकी जो हाइट है उसमें इजाफा है, पाँच फीट आठ इंच है जी, इंच ज़्यादा है डिस्ट्रिक्ट police से, पाँच फीट आठ इंच आपकी हाइट होनी चाहिए। उसके साथ साथ आपका जो चेस्ट है वो तैंतीस साढ़े चौंतीस ही है। आपकी जो दौड़ है, रनिंग है, वो उसी तरह से है, सेवन मिनट में वन पॉइंट सौ सिक्स किलोमीटर यानी एक माइल। और उसी तरह से लड़कियों की जो है वो पाँच फीट दो इंच और उसी तरह से लड़कियां हाइट से चेस्ट से मुस्तस्ना है। उसी तरह से लड़कियां जो है वो दस मिनट में अपनी रनिंग मुकम्मल करेंगी और नज़र आपकी सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए। इस तरह से आप dolphin police के लिए मौजूद उम्मीदवार होते हो और आप भर्ती हो जाते हो। सेम क्राइटेरिया से आपको गुजरना पड़ता है। आपका सबसे पहले फिजिकल मेजरमेंट का टेस्ट होता है, उसके बाद फिर आपकी दौड़ होती है, उसके बाद फिर आपकी रिटन का एग्जाम होता है, चाहे कोई भी फॉर्म ले, चाहे ओ टी एस ले, यू टी एस ले या एन टी एस ले। उसके बाद फिर आप उस पर से अगर पास हो गए तो फिर आप आगे आ जाते हो अगले मरहले में इंटरव्यू के लिए। इंटरव्यू में आप पास हो गए तो फिर आप उसके बाद आपकी इंडक्शन होती है, आपका महकमा police मेडिकल करवाता है, मेडिकल करवा के आपको उसी तरह से dolphin में ड्यूटीज़ के लिए job ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाता है। Job डिस्क्रिप्शन के मुताबिक आपने वो सारी की सारी ट्रेनिंग करनी होती है। उसी तरह से आपकी सारी की सारी ट्रेनिंग मुकम्मल होती है। जिस तरह से मेरी ट्रेनिंग के ऊपर बहुत सी वीडियोस पड़ी हुई हैं, उनके लिए बहस करना ज़रूरी नहीं है। अभी मैं आता हूँ आपके सवालों की तरफ। हम dolphin police में कैसे भर्ती हो सकते हैं जी, ये मैंने आपको बता दिया बड़ी डिटेल के साथ। हाँ, अलबत्ता तैयारी आपने बड़ी अच्छी करनी होती है क्योंकि कंपटीशन होता है, बहुत ज़्यादा लोग आए होते हैं, तो आपने तैयारी अपने हिसाब से बहुत अच्छी करनी है। आफ्टर दैट आप उसमें भर्ती हो जाते हो, कोई ऐसी बात नहीं है। क्या हम अपनी तालीम जारी रख सकते हैं जी मज़ीद? बिल्कुल जी, ये बहुत से बच्चों का सवाल होता है कि हम तालीम जारी रख सकते हैं। बिल्कुल जी, बच्चे वहाँ पर पढ़ते हैं, अपने तौर पर रेगुलर नहीं पढ़ सकते, अपने तौर पे पढ़ते हैं। रेगुलर से मुराद यह है कि आप यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में जाके बाकायदा क्लासेस नहीं ले सकते। उसके साथ साथ आप प्राइवेट तौर पे अपने तौर पे पढ़ सकते हो। बहुत से बच्चे पढ़ते हैं और हमारी जो dolphin फोर्स है, dolphin police है, Dolphin Squad है, Dolphin Squad से बहुत से बच्चे आगे निकले हैं, सब इंस्पेक्टर हुए हैं, इंस्पेक्टर हुए हैं, बहुत से बच्चे सी एस एस कर गए, पी सी एस कर गए। तो इसलिए आप वहाँ पे रह के अपनी तालीम मुकम्मल कर सकते हो। क्या हमें ट्रेनिंग के दौरान तनख्वाह मिलती है? बिल्कुल जी, आपको मिलती है जी, तनख्वाह पूरी की पूरी मिलती है। जिस दिन से आप डिपार्टमेंट में आ गए आपकी तनख्वाह उसी दिन से शुरू हो जाती है। क्या हम यूनिवर्सिटी में और कॉलेज में रेगुलर पढ़ सकते हैं? बिल्कुल नहीं पढ़ सकते जी, मैंने आपको बता दिया डिटेल के साथ कि आप अपने तौर पर पढ़ोगे, रेगुलर क्लासेस नहीं ले सकते। फिर से आपका वही सवाल जी, कौन सी बुक है जी, बुक बता दें। बुक कोई नहीं है पुत्र, कोई ऐसी ख़ास बुक नहीं है। हाँ, अलबत्ता मार्केट में जिस भी job के लिए आप जाओ, बहुत अच्छी खूबसूरत बुकें पड़ी हुई हैं, टाइटल बना हुआ बड़ा खूबसूरत, एलीट police की, उसके बाद dolphin police की, उसके बाद पीएचबी police की, उसके ऊपर है बड़ा सोना एक टाइटल बना हुआ है, अंदर सारा कुछ वही है, तो ऊपर टाइटल बना हुआ है जी ये फलां की है, ये dolphin police की है जी, ये लें जी dolphin police की। इसलिए आप मुझसे बार बार बुक पूछते हो, वो कोई बुक शुक नहीं होती, मुकम्मल आपने तैयारी करनी होती है, हर चीज़ की तैयारी करनी होती है, हर किस्म का पढ़ाई करना पड़ती है आपको। एक सेट पैटर्न होता है, एक क्राइटेरिया होता है, उसमें से आपको गुजरना पड़ता है। बहुत से टॉपिक आपको कवर करने पड़ते हैं, करंट अफेयर्स है, जनरल नॉलेज है, कंप्यूटर है, फलां है, जियोग्राफी, बेशुमार ऐसे टॉपिक्स होते हैं जिनमें से वो पेपर सेलेक्ट किए जाते हैं, चाहे वो ओ टी एस ले, एन टी एस ले या पी टी एस ले या पी पी एस सी ले। इसीलिए आपको बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ता है, हर तरीके से पढ़ना पड़ता है। It's not a single book game, ये मुकम्मल तैयारी है जी किसी भी एग्ज़ाम की। ये जहन में रख लें, मैं बार बार अपनी वीडियोस में कहता होता हूँ, जो आप जितना कोशिश करोगे उतना ही पालोगे। क्या हम dolphin police से punjab police में जा सकते हैं? बिल्कुल जी, dolphin police जो है वो punjab police ही है। उसी तरह से डीआईजी ऑपरेशंस के अंडर हैं ये dolphin police वाले, उनका एसपी अलहदा होता है, लेकिन वो सारे के सारे मातहत कौन है? डीआईजी ऑपरेशंस के अंडर। इसी तरह से डिस्ट्रिक्ट्स में डीपीओ के अंडर वो police का ही एक विंग है। इमरजेंसी की सूरत में जहाँ पे गाड़ी नहीं जा सकती वहाँ पे हमारी dolphin police या Dolphin Squad चली जाती है, बिकॉज उनके पास मोटर बाइक्स होती हैं और बड़ी अच्छी बाइक्स होती हैं हैवी वाली, वो वहाँ पे आसानी के साथ पहुँच जाते हैं, ट्रैफिक के रश से भी साइडों सूडों से वो गुजर जाते हैं। इसलिए ये dolphin police हमारी बनाई गई थी, Dolphin Squad. तो Dolphin Squad कब बनी थी जी? बिल्कुल जी, ये दो हज़ार पंद्रह में Dolphin Squad जो है इसका पाकिस्तान में हमने इसको इनाग्रेट किया था, इसको बनाया था जी हमने Dolphin Squad को। Dolphin Squad जो है वो टर्की से ये मॉडल लिया गया था, टर्की में इसको यूनुसलार कहा जाता है। Dolphin फोर्स जो Dolphin Squad जो है इसको टर्की से ये कॉन्सेप्ट लेके पाकिस्तान में आए और पाकिस्तान में इसको इस्टेब्लिश किया गया 2015 में, और इस तरह से dolphin का पाकिस्तान में आगाज़ हुआ। लाहौर में सबसे पहले इसका आगाज़ हुआ जी। इसकी ट्रेनिंग बाकायदा टर्किश जो थे ट्रेनर, मास्टर ट्रेनर्स जो थे लोग वहाँ जो ट्रेनिंग करके आए थे वही दोबारा से यहाँ पे पाकिस्तान में ट्रेनिंग करवाते हैं। बड़े प्रोफेशनल लोग हैं, बड़ी अच्छी ट्रेनिंग होती है। Dolphin Police एक हमारा एक नाम है, एक ब्रांड है punjab police का। तो भाई वहाँ पे बड़ी इज़्ज़त वाली, ऑनर वाली job है और कुछ टेन परसेंट या कुछ इसकी तनख्वाह भी ज़्यादा है, क्योंकि उन्होंने आठ के आठ घंटे पूरे बाइक के ऊपर बैठना होता है, बाइक के ऊपर चलना होता है, हैवी बाइक है, बड़ी टफ ड्यूटी होती है और क्विक रिस्पॉन्स फोर्स के तौर पे इन्होंने काम करना होता है। जहाँ पे भी जो कोई वकूआ हो जाए, कोई इतला मिल जाए, ये विद इन मिनट्स, दो या तीन मिनट्स में वहाँ पे पहुँच जाते हैं। तो इसलिए इनका बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स है और इनकी जो है वो क्राइम कंट्रोल रेशो बड़ी अच्छी है, इसलिए dolphin police में बड़ी इज्जत और ऑनर है। लोग इनके साथ सेल्फियाँ लेते हैं जी, बड़ी खूबसूरत यूनिफॉर्म है, बड़ी अच्छी इनकी जॉब डिस्क्रिप्शन है और इसके साथ साथ इनकी ट्रेनिंग बड़ी अच्छी है और ये बड़े अच्छे तरीके से बंदे से पेश आते हैं। क्या सर इनकी प्रमोशन होती है? बिल्कुल जी इनकी प्रमोशन होती है जी, उसी तरह से रेगुलर जिस तरह से punjab police में प्रमोशन होती है इनकी भी प्रमोशन होती हैं जी। हर तरह से ये हेड कांस्टेबल बनते हैं, ये असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर बनते हैं, उसके बाद इंस्पेक्टर बनते हैं, उसी तरह हायरार्की चलती रहती है। लेकिन ये डायरेक्ट भी भर्ती हो सकते हैं, किसी एग्ज़ाम को देकर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर डायरेक्ट भी हो सकते हैं, सब इंस्पेक्टर भी हो सकते हैं, पीसीएस करने के बाद, सीएसएस करने के बाद ये एएसपी भी हो सकते हैं। तो लिहाजा इनके लिए कोई ऐसी रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि ये नहीं हो सकते जी, हर एग्ज़ाम में हो सकते हैं, हर एग्ज़ाम दे सकते हैं, जा सकते हैं, इनको हर चीज़ हासिल है। Dolphin Police में जाने के लिए कितने पैसे देने पड़ते हैं जी? फिर से वही सवाल आपका, कितनी बड़ी सिफारिश चाहिए होती है जी? मैंने सुना है जी इतने लाख रुपया देना पड़ता है। आपने सब भाई गलत सुना है, आप ये सब गलत कह रहे हो, ऐसी कोई बात नहीं है। जो बच्चा भी होता है मेरिट पे होता है जी, बिल्कुल मेरिट पे काम होता है हर किस्म का, कोई ऐसी बात नहीं है, कोई सिफारिश नहीं है, कोई रिश्वत नहीं है। मैं आपको बारहा बता चुका हूँ, लैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ, जो जितनी कोशिश कर लेगा उतना पा लेगा। That's it, simple सा फार्मूला है। इस दुनिया में निहाल, इस दुनिया में जो भी बड़े हैं सभी नीचे से ऊपर गए हैं। आप लोगों ने कोशिश एफर्ट करते रहना होता है, इसलिए आप ग्रूम करते हो अपने आप को, अपने मेंटल को। और इंसानी ब्रेन जो है, इंसानी दिमाग जो है, इसको अल्लाह ताला ने इस, इस तरह का डिज़ाइन किया है कि आप इसको जितना पढ़ोगे, जितना ज़्यादा इसको इल्म हासिल करने के लिए तगो दो करोगे, उतना ही ज़्यादा वसी होता जाएगा, खुलता जाएगा। सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, अभी इश्क के इम्तहान और भी हैं, बहुत से इम्तहान आप दोगे, पढ़ते रहा करो, मुसलसल स्टडीज़, स्टडीज़ मुसलसल, slow and steady win the race. आप लोगों को बहुत सी ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि चलते रहने में ही हरकत और ज़िंदगी है, रुकना जमूद मौत है, जैसा कि इकबाल ने कहा था। तो आप हर वक्त स्ट्रगल में रहा करो, हर वक्त मूवमेंट में रहा करो, मोमेंटम अपना एक बना के रखो, स्टडीज़ को जारी रखो, जो जो एग्ज़ाम है, जो जो इम्तहान है वो देते जाओ। सिंपल सा फार्मूला है, इसमें कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं है। तो जी dolphin police में जाने के लिए हमें किन किन मराहिल से गुजरना पड़ता है, मैंने आपको सारे के सारे मराहिल बता दिए। सेम punjab police की तरह ही आपको गुजरना पड़ता है, अलबत्ता आपकी हाइट जो है वो पाँच फीट आठ इंच होनी चाहिए, वो थोड़ी सी ज़्यादा है। उसके बाद तालीम एफ एफ एस सी है, उसके साथ साथ फिर आप उसमें उसी उन्हीं तरीक़ाकार के मुताबिक आपकी फ़िज़िकल होती है, उसके बाद फिर आपका दौड़ होती है, फिर आपकी रिटन टेस्ट होता है, फिर आपका इंटरव्यू होता है और इसी तरह से आप उसमें सेलेक्ट हो जाते हो। police की ट्रेनिंग के दौरान क्या हम घर आ सकते हैं? बिल्कुल जी, आप घर आ सकते हैं जी। बहुत सी वीडियोस में बता चुका हूँ जी, आप घर आ सकते हैं, आपको बाकायदा छुट्टी मिलती है, छुट्टी दी जाती है, लेकिन आप डेली घर नहीं आ सकते बिकॉज़ आपकी वहाँ पे काउंटिंग होनी होती है, आपकी गिनती होती है, रोल कॉल होती है, सुबह दोपहर शाम। आपका एक शेड्यूल इस कदर टफ होता है कि आपको ख़ुद ही घर आना अच्छा नहीं लगता, ना आप घर आते हो ना आके मैनेज हो सकता है। सुबह सुबह उठ के जाके फिर से पीटी परेड करनी होती है, तो इसलिए वहाँ पे एक शेड्यूल होता है। वीकली आपको छुट्टी दी जाती है, आपको रेस्ट दी जाती है, उसके बाद महीने के बाद आपको छुट्टियाँ दी जाती हैं, उस वक्त आप घर आ सकते हो। तो ये थी जी मेरी dolphin police के ऊपर वीडियो। मैंने कोशिश की कि आपको सारे के सारे सवालों के जवाब दूं। अगर आपको कोई सवाल हो, क्वेरी हो, तो आप यूट्यूब के ऊपर जो मेरी वीडियो चल रही होती है उसको कमेंट्स में लिख सकते हैं। मैं कोशिश करता हूँ हर कमेंट का जवाब देने की। व्हाट्सएप पे आप मुझे सिर्फ और सिर्फ Online Classes का ही कहेंगे। Thank you very much, take care, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़ एंड गुड बाय। पाकिस्तान जिंदाबाद।